नमस्कार दोस्तों, आप सभी का palmistry gyan चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि अपने हाथों में देखें माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और ब्रह्माजी का निवास स्थान हाथों में कहाँ पर होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक नई और रोचक जानकारी मिलने वाली है। और इसके पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और ये विषय अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। जैसे कि हम सभी जानते हैं, ब्रह्मांड में सबसे पहले जो शब्द की उत्पत्ति हुई है वो शब्द है ओम शब्द। उसी प्रकार से हमारे मानव शरीर पांच तत्वों से बना है, जैसे कि अग्नि तत्व, पृथ्वी तत्व, वायु तत्व, जल तत्व और आकाश तत्व। और हमारे हाथ में भी अंगूठे और अंगुलियों की संख्या पांच है। ये एक तत्व का प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे कि अंगूठे को अग्नि तत्व का प्रतीक माना गया है, ये अंगूठा है। इसी प्रकार से तर्जनी उंगली, ये तर्जनी उंगली है। तर्जनी उंगली वायु तत्व का प्रतीक माना गया है और तर्जनी उंगली का जो गुरु है, गुरु ग्रह का अधिकार माना जाता है। इसी प्रकार से ये मध्यमा उंगली है। मध्यमा उंगली को आकाश तत्व का प्रतीक माना गया है और इस शनि ग्रह का अधिकार माना गया है। इसी प्रकार से ये अनामिका उंगली है। अनामिका उंगली पृथ्वी तत्व का प्रतीक माना गया है। इस पर सूर्य ग्रह का प्रभाव माना गया है। इसी प्रकार ये कनिष्ठा उंगली है। कनिष्ठा उंगली जल तत्व का प्रतीक माना गया है। इस उंगली पर बुध ग्रह का अधिकार माना गया है। जैसे कि हम सभी जानते हैं, इस पद्धति को चिकित्सा पद्धति के थ्रू एलोपैथिक दवा के साथ भी इस पद्धति का उपयोग किया जाता है और इस चिकित्सा पद्धति से दवा का प्रभाव तेज़ी से देखने को मिलता है। और अपने हाथों पर देखते हैं कि माँ लक्ष्मी का स्थान कहाँ पे है।
माँ लक्ष्मी का स्थान हथेली के पहले करतल पर, पहले भाग पे, कि पहले भाग पर माँ लक्ष्मी का स्थान चिन्हित किया गया है। इसी प्रकार से हथेली के मध्य में, हथेली के मध्य में माँ सरस्वती का स्थान विराजमान होता है। इसी प्रकार से ब्रह्माजी का स्थान, ब्रह्माजी का स्थान मूल में ब्रह्मांड का अधिकार माना गया है। ये ब्रह्माजी का मूल हथेली के यहाँ पर अधिकार माना जाता है। और कहते हैं कि अगर आप सुबह उठकर हाथ अपने देखते हैं तो पुण्य प्राप्त होता है और सुंदर दिन बीतता है। और सुबह उठने के पश्चात सर्वप्रथम अपने करतल के अगर दर्शन करते हैं तो आपके सारे परमात्मा के दर्शन हो जाते हैं, जो कि काफ़ी पुण्य फल मिलता है और दिन शुभ हो जाता है और माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। तो दोस्तों, ये रही आज की हमारी वीडियो। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।